आज हमेंगे बनाएंगे राजस्थानी स्वीड डिश जिसे कहते है रबडी का मालपुआ इसके लिए हम सबसे पहले लेंगे आधा लेटर दूर जिसे हम वन तिहाई तक उबाल के कम करेंगे जिसे हम तोड़ा रबडी जैसे गाढ़ा बनाएंगे अब ये उबाल के एक तिहाई कम हो चुका है अच्छी खासी रबडी बन गई है अब हम इसे थंडा होने के लिए लग देंगे जब तक कि वो थंडा हो रहा है हम रब चासनी बनाने की तयारी करेंगे एक सॉस पैन लेंगे उसमें हम आधा पतोरी शप्कर डालेंगे शप्कर भीगने तक के लिए पार जाएंगे और इसे चलाते रहेंगे इसे रोज इसेंस मिला सकते हैं इलाइची पाउडर मिला सकते हैं इससे आपके मालकोवे में अच्छा फ्लेवर आयेगा इस तरह 10-15 मिनिट तक चलाते हम इसकी चासनी बना लेंगे अब अपने चासनी बनके रेडी हो चुकी है इस रबडी में अब हम धीरे धीरे थोड़ा मिलाते जाएंगे समयते की गुठलिया ना हो इसका हमें ध्यान रखना है और एक अच्छा सा स्मूद पेस्ट बनाना है इस तरह अच्छा सा बैटर बना लेना है अब हमें पैन में थोड़ा की गरम करेंगे अब हम इसे उल्टा करके दूसरी तरफ से सेखेंगे अच्छा सा गोल्डन ब्राउन कलर आ चुका है इसी तरह हम दूसरी साइड से भी सेख लेंगे इस तरह से दोनों तरफ से अब अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन को चुका है अब हम इसे निकाल लेंगे और फिर हम इसे चास्नी में डालेंगे अपनी चास्नी गरम है उसमें हम अप ये आठ से दस मिनिट के लिए अदर लिगा के रख देंगे अपने माल पुएव अच्छी तरह से भीग चुके है अब हम इने चास्नी में से निकाल लेंगे गरम गरम माल पुएव को आप गुलाब की पंखुडिया या पिस्ता इनी चीजों से अच्छे से डेकोरेट कर सकते हैं अच्छी तरह सकते हैं हूँ झाल झाल